बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ हम देखने वाले हैं that is related to the plotting. आपने सिस्टमेटिक लिटरेचर रिव्यू या कोई भी किसी किस्म का आपके पास डेटा आता है, डेटा जो है वो रोज़ एंड कॉलम्स के अंदर ही होता है। तो हम प्लॉट कैसे बनाते हैं और एट द एंड हमने उन प्लॉट्स को पब्लिकेशन रेडी कैसे तैयार करना होता है, ये काम हम करने वाले हैं। और इंशाल्लाह you will see in a minute कि ये प्लॉट्स बहुत ही आसानी के साथ आप बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि कुछ बेसिक्स हैं प्लॉटिंग के जो मैं आपको बताऊंगा, and then we will utilize some kind of libraries जिनकी बेस पे प्लॉटिंग होगी। ठीक है, अब प्लॉटिंग जिनको बिल्कुल नहीं आती तो ये लेक्चर उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। Reason behind that you will see in a minute. Screen मैं आपके सामने शेयर करता हूँ और स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि जो एक पेपर है, मेरा अपना पेपर है which is a meta analysis, हम इसका डेटा सेट यूज़ करेंगे and we have another meta analysis जिसका data set open source available है, इसको यूज़ करेंगे। ठीक है, ये दो डेटा सेट्स हैं। इसके अलावा जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं कोर्स के, आ, उनका डेटा सेट्स भी मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया है कि वो भेजें, हम उसको भी यूज़ करेंगे। तो पहले हम ये ओरिजिनल डेटा सेट्स जो मैंने अपलोड किए हैं इनको यूज़ करेंगे because those data sets were cleaned and everything is ready for the, for the go. And आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो तीन मेजर are की लाइब्रेरी से स्टार्ट करने वाले हैं। There are three major R की लाइब्रेरीज जो आपको कमाल की डेटा विजुअलाइजेशन इनमें दे देगी चुटकियों में। और I know कि आप लोग सोच रहे होंगे तो फिर हमें डेटा विजुअलाइजेशन सीखने की क्या ज़रूरत है। ये लाइब्रेरीज आपको थोड़ा बहुत ईजी वे में डेटा को अंडरस्टैंड करने में हेल्प आउट करती हैं, लेकिन फ्यूचर में जब आपने प्लॉट करने होते हैं किसी भी डेटा को, उस वक्त आपको अमेंडमेंट्स करनी पड़ती हैं। तो वो अमेंडमेंट्स के लिए ज़रूरी होता है कि आपको प्लॉटिंग की बेसिक चीज़ें आने वाली हो। पहली लाइब्रेरी का नाम है जी वॉकर, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, जी वॉक are. ये लाइब्रेरी जो है टोटली फ्री में अवेलेबल है। ऑफकोर्स are के ऊपर जितना भी काम है टोटली फ्री में अवेलेबल होता है। Second one is S Q J R package, ठीक है, पैकेज या लाइब्रेरी आप जो भी कहना चाहें। एस क्यू जे क्या करता है, ये भी एक पैकेज है which helps you to do some kind of exploratory data analysis. G walk R, S Q J, and the third one is explore package in R. तो ये तीसरा पैकेज है, ठीक है। तो हम इन तीनों को यूज़ करेंगे and I will show you in a minute कि कैसे इनको यूटिलाइज करके आप चुटकियों के अंदर डिफरेंट किस्म के डेटा सेट्स को अंडरस्टैंड कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम ये, ये वाला जो टाइटल है इसको अगर आप गौर से देखें और इसको कॉपी करके लिंक जो है वो गूगल में डालेंगे, then you will find this paper and this one as well. Otherwise you can go to Google Scholar. Google Scholar में जाने के बाद यहाँ पे ईयर वाइज आप इसको कर लेंगे। एक ये वाला पेपर है मीडिएशन ऑफ गैसियस एमिशन, दूसरा एंडोफिटिक बैक्टीरिया वाला है, ठीक है। ये दो पेपर्स हैं। क्या है इसके अंदर डेटा कैसे है, अगर आप पेपर रीड करना चाहेंगे it will it will be up to you, otherwise it's fine, हम डेटा के ऊपर भी काम कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं क्या काम करने वाला हूँ, मैं डेटा को यहाँ से डाउनलोड करने वाला हूँ। सो डेटा अवेलेबिलिटी यहाँ पे एक है टास्क, वहाँ पे जाके देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास फिलहाल कोई भी डेटा अवेलेबल नहीं है, but I will go bit down, let's see. और।
आई नो कि वी हैव डाउनलोडेड, ये है सप्लीमेंट्री फाइल, ठीक है। सो डेटा अवेलेबिलिटी के अंदर हम डेटा नहीं डाल सके यहाँ पे, this was a mistake from our side. हमने जर्नल को रिक्वेस्ट की बट दे से कि यहाँ पे सप्लीमेंट्री फाइल है, आप इस पर क्लिक करें and your data will be there, ठीक है। ये डेटा मेरे पास आ गया। दूसरे पेपर के अंदर भी इसी तरीके से अगर आप थोड़ा सा नीचे जाएं, सप्लीमेंट्री फाइल के अंदर हमने डेटा अवेलेबल किया हुआ है। ये रहा जी सप्लीमेंट्री फाइल के अंदर data, appendix S one Excel S X, और हमने एक्सेल की शीट के अंदर ये डेटा दिया हुआ है। हम इसको भी डाउनलोड कर लेते हैं। जैसे मैंने इन दोनों को डाउनलोड किया, यू कैन सी ये डाउनलोड के फोल्डर के अंदर आगे होंगे। I can go back here, और ऑफकोर्स मैंने पहले से डाउनलोड किया था तो मैं ये दो जो है इसको डिलीट कर देता हूँ। ये दो मेरे पास पड़े हुए हैं, मैं इनको कॉपी करता हूँ। आर ट्रेनिंग वाले फोल्डर के अंदर मैं यहाँ पे एक नया फोल्डर अब बनाने वाला हूँ। बेसिक से हम आगे जा रहे हैं। मैं इसको जीरो टू अंडरस्कोर प्लॉटिंग कहूँगा, ठीक है, ताकि हमारे पास ये फोल्डर सेव रहे। मैं इसके अंदर डेटा का एक फोल्डर बना के उसमें डेटा पेस्ट कर दूंगा, ठीक हो गया, सिंपल, वेरी सिंपल। मैंने ये वाला डेटा उठाया, इसको कट भी कर सकते हैं, कॉपी भी, इट्स अप टू यू। मैं यूजुअली कॉपी करता हूँ ताकि मेरे पास बैकअप्स रहे, और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं आर स्टूडियो पे जाऊँगा, सिंपली आर स्टूडियो ये मैंने ओपन कर लिया। बड़ा स्टेप बाय स्टेप आपको समझा रहा हूँ। आई नो आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो आर को देख के आजकल परेशान हो रहे हैं। उसकी मेन रीज़न ये है कि आप लोग प्रैक्टिस नहीं कर रहे, और जो लोग प्रैक्टिस नहीं करते उनको आर समझ नहीं आती। So only thing is if you practice in a way तो इंशाल्लाह आपको समझ आना आसान हो जाएगी। मैं यहाँ से, मेरे पास इन्वायरमेंट के अंदर कुछ भी नहीं है, यहाँ पे डेटा जो है आपने देखा कि मैं बेसिक से एक स्टेप पीछे चले जाता हूँ और यहाँ पे हमारे पास प्लॉटिंग के अंदर हमने जाना है, ठीक है, यहाँ पे राइट, ये है डेटा और इसके अंदर हम सारा काम कर सकते हैं। मैं अब यहाँ से ऊपर जाता हूँ, इस जगह पे हम काम कर रहे हैं, ठीक हो गया। अब इस जगह पे काम करने का मकसद ये है कि हमें यहाँ पे नया स्क्रिप्ट बनाना पड़ेगा, ठीक है। नया स्क्रिप्ट हम बनाते हैं और इसको मैं सेव कर लेता हूँ, और इसको मैं कहाँ पे सेव करता हूँ, बेसिक्स में नहीं, आर ट्रेनिंग के अंदर, प्लॉटिंग के अंदर, यहाँ पे मैं सेव करता हूँ जीरो वन करके, इसका नाम रख देता हूँ प्लॉट्स फ्रॉम एस एल आर, ठीक है। सिस्टमेटिक लिटरेचर रिव्यू या मेटा एनालिसिस तकरीबन सेम होता है, जस्ट क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव का फ़र्क होता है, and I am going to teach you that one as well. अच्छा, अब हमने क्या काम करना है, पहले तीन लाइब्रेरीज जो मैंने आपको बताई हैं उनको हमने इंस्टॉल करना है, ऐसे ही है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इंस्टॉल पैकेजेस और लाइब्रेरीज भी आप इन्हें बोल सकते हैं फॉर क्विक एनालिसिस। जब भी आप कोई डेटा लेके आते हैं तो उसके लिए आपको क्विक एनालिसिस करना पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहला जो इंस्टॉल पैकेजेस आपने करना है वो होना चाहिए टाइडीवर्स, ये बहुत ज़रूरी है, हर पैकेज के साथ ज़रूरी है। सेकंड आपके पास होना चाहिए इंस्टॉल पैकेजेस के बाद यहाँ पे आपने जी वॉक, जी वॉकर हमने करना है। तो मैं यहाँ पे सिंपली जी वॉक आर ये वाला ऐसे लिखूंगा तो ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। Third one is install packages, और यहाँ पे मैं कर लेता हूँ S Q E J. Number fourth is install packages, और यहाँ पे हम लिखते हैं दैट वाज एक्सप्लोर।
explore, explore R है या एक्सप्लोर है, we will check that from the website. और यहाँ पे ये इसका नाम है एक्सप्लोर, कोई आर और नहीं एंड पे, तो ये हमारे पास पैकेजेस आ गए, ठीक है। सो हमारे पास ये चार पैकेजेस हैं हमने इंस्टॉल करने हैं। ऑफकोर्स टाइडीवर्स मैंने पिछले लेक्चर्स में इंस्टॉल किया हुआ है, I am not going to install that, मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ। ये तीनों मैं दोबारा से रन करूँगा because I know one of them is already installed, but just for the sake of teaching I will just rerun this and you will see it will take some time. तब तक हम चाय की चुस्की लेते हैं। ऑफकोर्स मैं चाय नहीं बेच रहा यहाँ पे, मुझे मज़ा आता है चुस्की लेके पीने का। अगर आपको बुरा लगता है तो I am sorry for that. और ऊपर से हाई क्वालिटी माइक के अंदर चुस्की भी बड़ी डिफरेंट किस्म की आती है। सो, ये वो वाला स्टेप होता है जब आपको थोड़ा सा स्टेप बैक करके आप सांस ले सकते हैं, देख सकते हैं कि चीज़ें कैसे काम कर रही हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया जी। ये तीन हमने इंस्टॉल कर लिए। अब इन तीनों को करेंगे हम लाइब्रेरी। लाइब्रेरी करने के पहले हम करेंगे टाइडीवर्स ऑफ कोर्स, फिर आएगा जी वॉक आर, फिर आएगा एस क्यू जे, फिर आएगा हमारे पास एक्सप्लोर, ठीक है। आपके पास ये सारे लाइब्रेरी और रिक्वायर, आप ये दोनों कमांड्स रन कर सकते हैं। तो ये हमारे पास पैकेजेस आ चुके हैं। मैं इन सभी को सिलेक्ट करता हूँ, रन की कमांड दबाता हूँ and if everything works well you won't see any warning. तो हमारे पास सब कुछ ठीक सही तरीके से काम कर चुका है। अब हम बारी बारी अपना काम जो है वो करेंगे, बट उससे पहले इंस्टॉल पैकेजेस कर लिया हमने। इसको मैं करता हूँ कोलैप्स, इसके बाद एंटर मारता हूँ। यहाँ पे लोड डेटा करते हैं और डेटा आपको पता है कि मेरे पास पड़ा हुआ है प्लॉटिंग के अंदर, डेटा के अंदर, ठीक है। और हमारी जो स्क्रिप्ट है वो यहाँ पे है। So we are currently working here क्योंकि स्क्रिप्ट यहाँ पे है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, पहले तो डेटा को रीनेम करूँगा। ये वाला जो डेटा है इसका नाम रख देता हूँ एंडोफिटिक बैक्टीरिया अंडरस्कोर डेटा, या बल्कि इसको मैं सिंपली ई बी कर देता हूँ, ठीक है, capital E B, just for the sake कि ये एंडोफिटिक बैक्टीरिया, ठीक है। और ये वाला जो डेटा है इसको मैं कर देता हूँ से फॉर एग्जांपल जी एच जीज। मैं देख लूँ पहले ये डेटा को, और ऑफ कोर्स ये अदर क्रॉप अमोनिया वगैरह etcetera etcetera, yes G H G का ही है। So I can put that like this, इसको मैं बोल देता हूँ जी एच जीज। अब आप गौर करें मैंने कैपिटल लेटर्स यूज़ किया यहाँ पे बिकॉज ऑफ द एब्रीवेशंस। अब आई नो कि अगर मैं कैपिटल यूज़ कर रहा हूँ, मैं डेटा को इंपोर्ट करते वक्त भी कैपिटल यूज़ करूँगा। If you have some issues तो आप इनको स्मॉल भी कर सकते हैं, it's up to you, it's your preference. लेकिन अब ये ख़राब फाइल लग रही है, कैन यू सी दैट? ऐसे लग रहा है किसी बच्चे ने नेमिंग की हुई है। So that's why sometimes you need to use capital and you need to use small ones. Okay जी, यहाँ पे हमने लोड करना है डेटा और हमारा डेटा डेटा में मौजूद है। सबसे पहले हम काम करेंगे ग्रीन हाउस गैस एमिशन वाले डेटा पे, which is G H Gs, this one, ठीक है। और इस पे काम करने के लिए मैं इसको नाम दे देता हूँ D F underscore G H Gs, ठीक है। And then I will put, अब आपको पता है क्योंकि डेटा एक्सेल के अंदर है, इस वजह से we have to also load read Excel, library read XL, ठीक है। इसको हमें लोड करना पड़ेगा। ये मैंने इसे लोड कर लिया।
And now we can go here and write read underscore Excel and ये हमारे पास जी एच जीज का डेटा है। और आपको पता है कि जी एच जी मैंने कैपिटल में लिखा है, तो जी एच जीज ये एक्सेल के अंदर मैंने लिखा। And now you can see कि data G H Gs dot X L S X not found. Let's see, हमारे पास डेटा है ऑफ कोर्स और जी एच जीज है एंड देन नॉट फाउंड आ रहा है हमारे पास। लेट्स सी क्या मसला आता है जी। मैं इसको रन करता हूँ, still path does not exist. इसका एक तरीका ये भी होता है कि मैं पी डब्ल्यू डी यहाँ पे लिख के देख लेता हूँ। नो नो नो, ये था get W D, we are working in basics. So हम जो काम कर रहे हैं ना, हमारी वर्किंग डायरेक्टरी इस वक्त है बेसिक्स के अंदर सेट हुई पड़ी। समझ आई बात की? और ये पाथ का एरर है। मुझे कैसे पता चला? जब उसने डायरेक्टरी का बोला ना कि ये काम नहीं कर रही, at that point I realised कि something is wrong with the working directory. ठीक है, अब आप इसको कैसे सेट कर सकते हैं, देखें ये वो वाली टिप है, आप बेसिक भी सीख सकते हैं, but usually you have to work. Tools पे जाके एंड यूजुअली टूल्स पे let me see profile and session, sorry sessions में जाके सेट वर्किंग डायरेक्टरी, ठीक है, टू द प्रोजेक्ट डायरेक्टरी भी आप कर सकते हैं, सोर्स फाइल लोकेशन भी कर सकते हैं, या आप टू पेन लोकेशन। ठीक है, तो मैं इसको सोर्स फाइल लोकेशन करके देखता हूँ कि हमारे पास क्या होता है, या मैं चूज भी कर सकता हूँ। ठीक है, मैं पहले सोर्स फाइल लोकेशन करता हूँ। मैंने जैसे सोर्स फाइल लोकेशन किया, यू विल सी कि यहाँ पे अब हमारे पास प्लॉटिंग के अंदर ऑटोमेटिकली सेट होगी, यानी कि जहाँ पे ये फाइल पड़ी है ना सोर्स की, वहाँ पे हमारी वर्किंग डायरेक्टरी सेट हो गई है, राइट। और ये काम ज़रूरी होता है जब आप कोई नई फाइल बनाते हैं, फोल्डर स्ट्रक्चर में काम करते हैं, और उसको सेट करने की कमांड ये है, आपने सिर्फ पाथ देना है, सेट डब्ल्यू डी लिखना है, set working directory and get working directory. Directory मतलब फोल्डर कहाँ पे काम हो रहा है। And if I now run this, it's fine. ठीक है, और ये जो डॉट स्लैश मैंने लगाई थी इसके बगैर भी ये काम करना चाहिए। I will check that, let's see, और इसको मैं रन करता हूँ and you will see here कि हमारे पास ये काम कर रहा है, right. So this is how you import the data. हमने पा-, हमारे पास डेटा इंपोर्ट हो चुका है। And now is the thing, अब हम डेटा को एक्सप्लोर करेंगे और इस स्टेप को बोला जाता है exploratory data analysis. जब आपके पास डेटा आ जाता है, डेटा में क्या है, कैसा है, किस तरीके से है और क्यों है। ठीक है, चार डिफरेंट डायमेंशंस हम देखते हैं डेटा की। उन चार डायमेंशंस के बारे में मैं पहले आपको बता दूं। पहली डायमेंशन होती है अपसाइड, इसको बोलते हैं डेटा की कंपोजिशन। डेटा के अंदर कितनी रोज हैं, कितने कॉलम्स हैं, डेटा में जो कॉलम्स हैं रोज हैं उनकी स्ट्रक्चर क्या है, anything about the data, data कहाँ से आया है, कंपोज कैसे हुआ है, डेटा कलेक्ट कैसे हुआ है, इसको बोलते हैं डेटा कंपोजिशन अपसाइड। अब चलते हैं डाउन साइड।
डाउन साइड पे होता है डेटा की जो बेसिकली आपकी डिस्ट्रीब्यूशन होती है कि डेटा डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया गया है। जैसे मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन चेक करने के लिए आप नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन चेक करते हैं, जैसे हम अदर डिस्ट्रीब्यूशन चेक करते हैं। फिर आती है लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड पे होता है आपका डेटा का कंपैरिजन, अगर आप दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को कंपेयर करना चाह रहे हैं। एंड देन राइट साइड पे आपका होता है डेटा का रिलेशनशिप। तो हमारे पास composition, distribution, comparison and relationship, ये चार ऐसी चीज़ें हैं जिनकी बेस पे आप exploratory data analysis करते हैं और ये चार चीज़ों के ऊपर ही आपके सारे के सारे पेपर्स जो हैं वो छुपे होते हैं। अगर मैं आपको ये बताऊं कि ये मैंने कहाँ से इन्फॉर्मेशन ली है, I will just go here, यहाँ पे लिखूंगा एंड्रयू अबेला गाइड या चार्ट चूजर गाइड, इसमें मैं लिखता हूँ, हमारे पास एक पीडीएफ आ जाएगी हियर। अगर एंड्रयू अबेला साहब ये कह सकते हैं कि एक प्लॉटिंग की गाइड ये है, दैट मीन्स डेटा की डायमेंशन ही चार बनती हैं। इसके अलावा भी हैं dimensionality reduction and some other things, but what you would like to know ये डिपेंड करता है इन चार डिफरेंट डायमेंशंस के ऊपर। एंड ये चार डिफरेंट डायमेंशंस अगर आप याद कर लें आपके लिए आसानी हो जाएगी। कैन यू राइट डाउन कि ये चार डायमेंशंस क्यों ज़रूरी हैं? एनीथिंग अबाउट दैट? क्यों हमें इन चार डायमेंशंस के ऊपर काम करना है, वजह क्या है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या कहता है? It's not only statistics, statistics comparison, relationship and distribution में आती है। कंपोजिशन में स्टैटिस्टिक्स नहीं आ रही, कंपोजिशन में सिर्फ आप व्यू, ओवरव्यू ले रहे हैं, आप डेटा की इनसाइट्स लेना चाह रहे हैं, डेटा को इंटरप्रेट करना चाह रहे हैं, आप उस क्वेश्चन का आंसर करना चाह रहे हैं जो आपने स्टार्ट में सोचा था, योर हाइपोथेसिस, ठीक है। That is why it is important कि आपको डेटा की इनसाइट्स बताऊं, ठीक है। मिसाल के तौर पे ये जो रिश्ते करवाने वाले, अ, लोग होते हैं वो क्या करते हैं, ऐसे मुंह उठा के तो नहीं ना किसी का रिश्ता किसी के घर करवा देते। वो क्या करते हैं, पहले इनसाइट्स लेते हैं, मोहल्लेदारों से पूछ लिया, एरिया वालों से पूछ लिया, कॉलोनी वालों से पूछ लिया या सोसाइटी वालों से पूछ लिया, मैं हर लेवल की बात कर रहा हूँ। और फिर ये बात कर ली बच्चा पढ़ा कहाँ से है, कहाँ पे रहा है, कितनी क्वालिफिकेशन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सैलरी कितनी है, कोई मकान शकान है, गड्डी रखी है थल्ले नहीं रखी, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हम देखते हैं, ऐसा ही है ना। और लड़कियों की बात आती है, पढ़ी लिखी है, यंग है, that's it, and usually it's, it's that easy. और आजकल तो अल्लाह माफ़ करे कुछ घर वाले ऐसे भी चलते हैं, वो इनसाइट्स और भी देखते हैं, ख़ास तौर पे अगर थोड़ा सा बियॉन्ड द लिमिट्स चलें, वो ये भी देख रहे होते हैं कि जी जो लड़की वाले हैं वो थोड़े अमीर होने चाहिए ताकि हम भी अमीर हो जाएं, and that's totally wrong. So होना क्या होता है, ये, ये सारी चीज़ें क्यों लिंक करती हैं, because you are looking for insights. Insights क्यों ज़रूरी हैं? Because you are finding something. Something क्या है, दैट इज़ अ क्वेश्चन। अब इसी को हम क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन की तरफ लेके चलते हैं, and then you will understand this example very well. Criminal investigators क्या करते हैं, They do some kind of analysis, वो क्लूज ढूंढते हैं, ऐसा ही है, वो कुछ रैंडम इंटरप्रिटेशन करना चाह रहे होते हैं। They also look for some links between different things कि अगर ये वहाँ पे मौजूद था तो इसके साथ कौन था, वो एलिबाइज ढूंढ रहे होते हैं। They also look for some kind of maybe forensic reports. क्यों? क्योंकि एट द एंड उन्होंने डेटा कलेक्ट करके उससे इंसाइट्स लेनी है ताकि उनके क्वेश्चंस का आंसर मिल जाए। And as a data analyst या डेटा को एनालाइज करने वाले जो भी आप, अ, लोग हैं, खासतौर पे रिसर्चर्स, आप एक इन्वेस्टिगेटर के तौर पे काम करते हैं। एनालिस्ट का मतलब ही इन्वेस्टिगेटर होता है, ठीक है। तो अगर आप किसी चीज़ को एनालाइज कर रहे हैं, you need to investigate that. अब आप पे डिपेंड करता है आप कितने अच्छे तरीके से डेटा को इन्वेस्टिगेट करते हैं, और अगर, अदरवाइज अगर आप नहीं भी करना चाहते तो it's totally up to you, but this is one of the examples that you can use, right. अब हम चलते हैं जी जी वॉक आर की तरफ। इसको मैंने पहले भी आपको बताया, आपने सिर्फ इसे लाइब्रेरी करना है, हमने कर लिया। आपने डेटा लेके आना है, डेटा हमारा आ गया। हमने अब जी वॉक आर लगा के अपने डेटा का नाम लिख देना है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ जी वॉक आर, और जैसे मैं ये लिखूंगा इसके अंदर मैं लिख दूंगा डेटा का नाम। मैंने इसको रन किया, हमारे पास व्यूअर के अंदर ये वाली विंडो ओपन होगी, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे एक्सप्लोरेशन हमारे पास स्टार्ट हो गई है। That's the simplest and easy way to analyse the data. और यहाँ पे आपका डेटा आ गया। अब आप देखिएगा, यहीं पे आपको पता चल गया कितनी स्टडीज़ हैं आपकी। कोई एनालिसिस करने की ज़रूरत पड़ी है? वो जो मैंने कमांड्स आपको डेटा ट्रांसफॉर्मेशन की बताई थी, वैल्यू काउंट, टेबल, व्यू, वो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी यहाँ पे। And then here you can see के अदर ऑथर सबसे ज़्यादा हैं, लेकिन लियो एट ऑल छः परसेंट में है, एंड देन हुएरेफानो एट ऑल तीन परसेंट में है, बाकी इक्यानवे परसेंट सेपरेट है। इसका मतलब highest number of papers is from Liu et al, and I know for a fact कि लियो एट ऑल इस फील्ड में अच्छे खासे माने माने नाम है, ठीक है। समझ आ गई बात की। And then you can see here exactly those plots मैं जिनकी बात नहीं करता आपसे, number of papers by year, ये लें, ये नंबर ऑफ पेपर्स नहीं है by the way, these are number of studies या सेल यूनिट्स, इनको बोलता, बोले जाते हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। ऑब्जर्वेशंस का मतलब ये है कि ये 2021 कितनी दफ़ा आ रहा है, लाइक दिस, ठीक है। और इनकी वैल्यू जो है वो कैसे है, काउंट देखें आप, 196 टाइम्स आ रहा है 2000, क्या ये जो यहाँ पे पॉइंट है 2018, ये बिन है बाय द वे 2015 से 18 की, अगर आप गौर करें, ठीक है। So this is how you can actually work into it. Of course ये एग्जैक्ट आपको नहीं देगा, अगर आप यहाँ पे इस पे क्लिक करें तो आप इसकी डेटा साइट भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसको लिख देता हूँ temporal, now you will see आपके पास फ़ौरन से चेंज हो गया। तो ये डेटा टाइप आप यहीं से चेंज कर सकते हैं। मैं इसको नॉमिनल कह दूँ, ऑर्डिनल कह दूँ, क्वांटिटेटिव कह दूँ, ये लें जी, उस हिसाब से सेट हो गया। I know for a fact this is a temporal data and this are time stamps.
ठीक है। एंड नाउ यू नो कि आपके पास डेटा कब कहाँ से कितना आया है, ठीक है। ऑफ कोर्स इस, इस एनालिसिस के लिए this is not the right way to do. हम चलते हैं टाइटल की तरफ। टाइटल नाइट्रिफिकेशन इनहिबिटर, ये तीन, तीन परसेंट है, बाकी कुछ परसेंट है, बाकी कुछ परसेंट है। दैट मीन्स कि पेपर्स के अंदर मल्टीपल टाइम्स ये आ रहा है, लेकिन ये हमें कोई इंसाइट्स नहीं दे रहा because this is not doing any kind of NLP here, so we will ignore this. Country पे चलते हैं, this is most important thing, ठीक है। और अगर आप चेक करें कंट्री, 26% ऑब्जर्वेशंस चाइना से है, स्पेन से 11% है और अदर से 63% है। समझ आई बात की? यानी कि अदर का मतलब ये है कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस की बात हो रही है, total observation, I am not talking about total number of papers जो 144 है, we are talking about all the rows inside data. बात याद रखिएगा। बट जब आप कंट्री का एनालिसिस करते हैं, you have to find number of studies per country, you can not से ऑब्जर्वेशन की बेस पे। समझ आई बात की? सो इस वजह से ये हमारे लिए इस वक्त इंपॉर्टेंट नहीं है, but it gives us an idea कि चाइना में ज़्यादा स्टडी हो रही है। एंड ऑफ कोर्स चाइना और यूएस आपस में साथ साथ चलते हैं जब भी आप कोई सिस्टमेटिक रिव्यू करें, because of the developed nations, um, scenario और वो कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं। Then you have crop type, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ग्रासेस में और मेज में कितनी है, अदर में कितनी है। And then you have field experiment, कितना फील्ड एक्सपेरिमेंट हुए, कितने पॉट के, कितने others. And then you have soil pH and other parameters जो आप देख सकते हैं। और आप देखें कि यहाँ पे अगर कोई न्यूमेरिक वेरिएबल है उसको उस तरीके से डील किया जा रहा है, नॉमिनल है उसको उस तरीके से, कैटेगोरिकल में अगर है तो उस तरीके से। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ कंट्री पे, you will see 4 measurements here. 4 levels of measurement होते हैं। पहला होता है नॉमिनल, दूसरा ऑर्डिनल, तीसरा आपके पास ऑफ कोर्स जो होता है वो इंटरवल होता है, फिर ratio, but these can be called as quantitative and temporal as well, ठीक है। और अगर आप लेवल ऑफ मेजरमेंट्स को जानते हैं तो 4 किस्म की चीज़ों में डेटा डिवाइड होता है। या तो डेटा नॉमिनल होता है जिसमें कोई रैंक नहीं होता लेकिन इंग्लिश में लिखा होता है या नाम होते हैं, ठीक है, जिनमें कोई डिफरेंस या ऑर्डर नहीं होता। सेकंड होता है ऑर्डिनल जिनमें डिफरेंस होता है और ऑर्डर होता है, for example first second third, ठीक है। आप ये नहीं कह सकते अम्मार, हरून और वासिफ इनमें कोई रैंक है, ऐसा कभी नहीं होगा। हाँ, इनकी पोजीशन में रैंक है, that is first second third, ठीक है। सो नेम्स कोई बड़ा छोटा नहीं है। वही बात इसकी एग्जाम्पल मैं देता होता हूँ। अ, अ, एक हदीस का मफहूम है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कि किसी गोरे को किसी काले पे और किसी, अ, काले को किसी गोरे पे और दूसरी साइड पे किसी अरबी को किसी अजमी पे और किसी अजमी को किसी अरबी पे कोई फौकियत हासिल नहीं है। If you took that into your point of view, nominal की बेस्ट एग्जाम्पल है और आज से कई सालों पहले ये नॉमिनल डेटा की एग्जाम्पल मिली है हमें, ठीक है। On the other side we have ordinal data जहाँ पे फौकियत है, ठीक है। तकवा की एग्जाम्पल यहाँ पे लगा लें।
समझ रहे हैं बात को? तुम में से कोई बेहतर नहीं है लेकिन मगर वो जो परहेजगार है। कितनी अच्छी एग्जाम्पल है हमारे पास। क्वांटिटेटिव में आ जाएं, पांच नमाजें फ़र्ज़ हैं, आगे आपको पता है, बाकी पढ़ लें ठीक है, ना पढ़ें नो इशू। टेम्पोरल पे आ जाएं, रमज़ान के रोज़े एक स्पेसिफिक टाइम पे आते हैं। सो आप अपनी रियल लाइफ से एग्जाम्पल्स बना सकते हैं if you want to do that. If you don't want to do that, आपके लिए ये फिर वही है, नंबर ही चल रहे हैं, एक्सेल की शीटें ही चल रही हैं। एंड ये होता है बंदे का पैशन डेटा के लिए। अगर आप उसको उस तरीके से देखें, अपनी नज़र से देखें, you can mould that into your insights. और ये एग्जाम्पल्स मैं इस वजह से बारहा दफ़ा दे चुका हूँ लोगों को कि यार आप बिलीव करें कि हमें ये सारा नॉलेज पहले से मिल चुका था, but we didn't put an effort to look into it. आप अगर याद करें तो जाबर बिन हयान से लेके इब्न खलदून, अल ख्वारज़मी एंड फिर हमारे जो इब्न सीना है जिसे वेस्टर्न कहता है एवनचीना, so you know what I mean, तो वो सारे के सारे जो जितने भी फील्ड ऑफ स्टडी हैं दे बिल्ड इट, ठीक है। और that's why I am always saying कि you should learn about how the data came up, right. अच्छा जी, ये सारे का सारा डेटा इस तरीके से आ गया and this was just the data exploration in the first row. ये बिल्कुल हमारा पहले पाँच सेकंड का काम है चेक करना कि डेटा कैसा है। Let's move into next point, that is visualization. हम अभी सिर्फ जी वॉकर की बात कर रहे हैं। यहाँ पे चेक करें, आप किसी भी एक चीज़ को उठा के यहाँ पे रखें, दूसरे को वहाँ पे रखें, you will see the difference. अब मैं यहाँ पे क्रॉप टाइप रखता हूँ और मैं कलर पे इसे ड्रॉप करता हूँ। सी हमारे पास ये वाली क्रॉप टाइप है, ठीक है, क्रॉप टाइप। अगर मैं इसी को क्रॉप टाइप को वाई एक्सिस में रखूँ, यू विल सी कि हमारे पास ये कलर आ गया। But on the other side हम यहाँ पे मेजरमेंट वैल्यू भी ले सकते हैं क्रॉप टाइप की। फॉर एग्जांपल ये मेरे पास क्रॉप टाइप है, इसको उठा के मैं यहाँ पे ले आता हूँ वापस, एंड यू विल सी कि हमारे पास क्रॉप टाइप यहाँ से डिलीट हो गई। ऑन दी अदर साइड अगर मैं यहाँ पे एक्स एक्सिस पे सॉइल पीएच रखूँ एंड यहाँ पे हमारे पास काउंट आ गया सॉइल पीएच का, एंड अगर मैं वाई एक्सिस पे भी सॉइल पीएच रखूँगा then I can have some kind of graphs which doesn't make sense at the moment, but later on you will understand. pH और क्रॉप टाइप की बात करूंगा then I will have this kind of data, ठीक है। ये हर रो को हर कॉलम के साथ मैच करके आपको डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स दे रहा है। अगर मैं फर्टिलाइजर टाइप की बात करूं, मैं यहाँ पे एक्स एक्सिस में फर्टिलाइजर टाइप रख देता हूँ and then I can put like for example, say for example यहाँ से मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये तो विड्थ होगी, एंड लेट मी सी, यहाँ से stack aggregation, this one is mark type auto, then we have stack mode, row and uh, layout mode auto, fixed container, and this is coordinate system generic, settings.
We don't need any setting, export no. Then we have this one here, color palette है and other things, and, uh, we have export configuration file no, enable query limit no. यहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हैं, and then we have this. So we have multiple options here. I was just looking कि यहाँ पे पाई चार्ट हम कैसे बना सकते हैं। I didn't really go into this, uh, this data set at the moment, लेकिन we will try to find it out. यहाँ पे measure value and let's see, मैं इसको पुट करता हूँ यहाँ पे row count, and here we go, DCT and DMPP का रो काउंट आ गया, एंड यहाँ पे भी वही आ गया, ऑफ कोर्स, ठीक हो गया। सो, कहने का मकसद ये है कि ये हमारे पास डिफरेंट किस्म की जो वैल्यूज़ हैं उनका एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे आप डिफरेंशियल देख सकते हैं। अगर मैं उठा के रो काउंट को यहाँ पे रखता हूँ वाई एक्सिस पे, तो जो मेरे पास एक्स एक्सिस में चीज़ होगी उसकी बेस पे रो का काउंट आ जाएगा वाई एक्सिस पे, ठीक है। यानी कि मैंने कहा है रो काउंट किसका, कंट्री का, तो मेरे पास क्या हुआ, कंट्री के बेस पे जितने भी कंट्रीज हैं उनकी बेस पे मेरे पास रो काउंट आ गया, ठीक है। And that's how it works. अगर मैं इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में करता हूँ, यू हैव एन आइडिया कि सबसे ज़्यादा किस कंट्री की स्टडी है, सबसे कम किस स्टडी की, किस कंट्री की, सिंपल। समझ आ गई बात की। और ये ऑब्जर्वेशंस की बात हो रही है, again we are not talking about studies, and that's the best part about this, this plotting thing. अब आप चाहते हैं कंट्री का मैंने लेना नहीं है, कंट्री को छोड़ो, आप क्रॉप टाइप की बात कर लो, और मैंने दोनों को इकट्ठे रख दिया। Now you see each country has different crop type, और ये यहीं पे ख़त्म नहीं हो जाता। हियर यू गो, ये देखें हर कंट्री की बेस पे क्रॉप टाइप का मेरे पास रो काउंट आ गया, ठीक है। अगर मैं क्रॉप टाइप को रखूं और इसको मैं यहाँ से ऐसे रिमूव कर दूं, you will see crop type का काउंट ये है कि सबसे ज़्यादा ग्रासेस हैं, उससे कम मेज है, फिर हमारे पास अदर क्रॉप्स हैं, and so on so forth, ठीक है। और आप इसको रोटेट भी कर सकते हैं, यही नहीं आप कलर्स भी चेंज कर सकते हैं, you can do many other things. So मैं इस पे दोबारा नहीं जाता क्योंकि इस पे हमारा एक लेक्चर हो चुका है। और अगर आप गौर करें, हम यही नहीं, हम क्रॉप टाइप की बेस पे कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं कलर को अगर उठा के रख दूँ, लुक, ठीक है, I mean just click and go वाली बात है, एंड हियर यू गो। कितने कमाल कमाल के प्लॉट बनेंगे यहाँ पे। I think so it's very easy to use, and later on you can actually export the plots from here. Debugging है ये, this is export as PNG and SVG, ठीक है। सो ये है जी वॉकर, मैं इस पर ज़्यादा बहस नहीं करने वाला, आप इसको यूज़ करें। सो आप यहाँ पे चार्ट के नेम भी रख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे कहता हूँ फिगर वन, Confirm, and then you will go to another one, chart 2, यहाँ पे इसको फिगर 2 कह दें, chart 3, chart 4, chart 5, you can do multiple, and this interface is totally free of cost. Of course R के अंदर आप कर रहे हैं, you don't need to pay anything for to buy this thing, right. तो ये हो गया जी हमारे पास क्या, जी वॉक आर। नेक्स्ट चलते हैं हम एक्सप्लोर की तरफ। अब हमने क्या करना है, हमने अगेन बल्कि एक्सप्लोर नहीं, एसक्यूजे। एसक्यूजे एक बेसिकली एक और लाइब्रेरी है which helps you to do the same thing जो हमने जी वॉक आर से किया, but in a different manner. यहाँ पे ये सारी की सारी लाइब्रेरी आप देख सकते हैं कि आप एसक्यूजे यहाँ पे कर सकते हैं, एसक्यूजर इसकी कमांड है और आप उसके अंदर ये वाला डेटा जो है उसको रख सकते हैं, ठीक है। ये एड इन ऑप्शंस भी हैं, there are many other things, right. तो आप यहाँ पे सिर्फ एसक्यूजर चलाना है। मैं यहाँ पे इसको कॉपी करता हूँ या हम यहाँ पे भी चले जाते हैं अपने आर के अंदर। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एस क्यू जेर एंड लेट्स सी, मैं इसको कंट्रोल एंटर करता हूँ, loading required name space and here you go. जो आपका डेटा आपके पास है ना, वहीं पे ये सारा कुछ चलना स्टार्ट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं नाम क्यों ऐसा है, you can see Spanish coming up here, I think so it's Spanish but you never know. So ये थोड़ा सा और एडवांस लेवल का है। आप डेटा को भी यहीं से इंपोर्ट कर सकते हैं। जो आपके पास डेटा सेट राइट साइड पे यहाँ पे मौजूद है ना, वो यहाँ पे लिस्ट भी आ जाएगी उनकी। ये देखें, ये मैंने ये वाला डेटा सेट सेलेक्ट किया है यहीं से। So you don't need to even provide the data name. और यहाँ पे ग्लोबल इन्वायरमेंट आपने यूज़ करना है, ऑफकोर्स एक्सटर्नल फाइल यूज़ करनी वो भी कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, गूगल शीट से भी और यूआरएल से भी डेटा लेके आ सकते हैं, सही है। तो आप जहीं से जहाँ से भी काम करें यहाँ से हो जाएगा। यहाँ पे व्यू करके आप डेटा को देख लेंगे, सेम वही इन्फॉर्मेशन टॉप पे आ रही है, गौर करें वही इन्फॉर्मेशन टॉप पे आ रही है but in a different manner. अब आपके पास ऑथर का यूनिक नेम भी आ रहा है, मोस्ट कॉमन भी आ रहा है, look, and information different way में आ रही है। So this could be important for you. अब ऑफ कोर्स अगर आपने इंपोर्ट करना है, इसको इंपोर्ट पे क्लिक करें, the data is there now, see ये सारा डेटा है। अब आपने X Y fill colour and size की बेस पे इस डेटा को रखना है and then it will be super easy, ठीक है। पहला तो ये तरीका है इसको काम करने का, एंड यू नो कि हम इस तरीके से यहाँ पे कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे रखता हूँ, अ, कंट्री एक्स पे, ठीक है, और लेट्स सी हमारे पास जो बार प्लॉट है वो नीचे कुछ इस तरीके से आ चुका है ऑलरेडी, ऑटोमेटिकली काउंट प्लॉट बन गया, वी डिडंट डू एनीथिंग, ठीक है, ये काउंट प्लॉट बन गया। I know you are thinking कि यहाँ पे इसका जो व्यू है वो फिट नहीं हो रहा and there are many other issues with that. मैं यहाँ से इसे बंद करता हूँ फॉर नाउ, और एसक्यूजे चलाने के बाद अगर आप गौर करें यहाँ पे उन्होंने एक और एड इन दी है कि अगर आप ब्राउजर के अंदर इसको चलाना चाहते हैं, you will just put this copy and go back, paste it here, and if we are lucky enough we will open this in a browser. Look, like जैसे हमने दूसरा प्लॉट चलाया था। अच्छा, यहाँ पे मैं इसको डायरेक्टली इंपोर्ट करता हूँ and believe me this is one of the best library to do the exploratory data analysis. मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कंट्री रखूँगा एक्स पे एंड यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो बेस्ट प्लॉट हमें दे देगा। And here you go. And यहाँ पे अगर आप चेक करें, आप चीज़ों को प्ले भी कर सकते हैं if you do some kind of you know animation और समथिंग लाइक दैट। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद P D F, S V G, JPEG, P P T X में भी सेव कर सकते हैं। Just imagine the beauty of this plotting thing. और कितना है, एक छोटू सी कमांड लगी है। और ये तब आती है जब बंदे को आर का पता हो कि कैसे करना है। वो कहते हैं ना, जिसने काम नहीं करना उसके लिए एक कमांड भी जो है वो सर पे पहाड़ की तरह चलती है। लेकिन आप लोगों की खुशकिस्मती ये है कि मैं स्टार्ट में आपको प्लॉटिंग यहीं से बता रहा हूँ ताकि आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लें, क्योंकि आपकी मोटिवेशन थोड़ी सी लूज़ होती नज़र आ रही थी मुझे। मैंने कहा चलो आपको स्टार्ट ही मोटिवेशन से करते हैं कि you don't need to do anything, just one command and boom that's there. अब ये आ गया मेरे पास। मैं कंट्री की बेस पे क्रॉप टाइप अगर करना चाहूँ, सेम वही चीज़ है, you will see the difference now. Let's see, ये लें, हमारे पास मैट्रिक्स बन गया एंड ये सारे प्लॉट्स हैं जो यहाँ पे आप बना सकते हैं। अगर कोई प्लॉट यहाँ पे आप क्लिक नहीं कर सकते, that means your data doesn't support that plot type. Simple, error की गुंजाइश ही नहीं है। वो कहते हैं ना कि prevention is better than cure, ये वही चीज़ है। एरर से बचाने के लिए वो आपको क्लिक नहीं करने देगा, राइट। अब मैं यहाँ पे क्रॉप टाइप यहाँ पे लिख देता हूँ। Now I have bar plot and some other plotting type as well, but still I am not really happy. मैं यहाँ से इसको जूम, जूम आउट करके जितनी छोटी स्क्रीन करनी I can do that and then everything is coming on top. अच्छा जी, ये तो होगी बात सिंपल, आपने किस तरीके से, अ, जो है वो, अ, प्लॉट बनाना है। अब अगर गौर करें ऊपर geom 1, geom 2, geom 3, geom 4, geom 5, geom 6, geom 7, geom 8 आ रहा है। दैट मीन्स जियोमेट्री। आप डिफरेंट किस्म की जियोमेट्री बना सकते हैं एंड यहाँ पे आप डेटाबेस लेके आ सकते हैं, यहाँ से आप डेटा शो कर सकते हैं। कौन सा डेटा देखिएगा, ये देखें जो आपने डेटा इंपोर्ट किया, सारा डेटा यहाँ पे आ गया। And then you can click here और अपडेट कर सकते हैं वेरिएबल्स को। अब वेरिएबल्स क्या होते हैं, you know better than me. क्या होते हैं वेरिएबल्स जी? स्टडी आईडी, जितने भी कॉलम्स के नेम है, अगर आपको नहीं पसंद आप नए कॉलम के नाम रख दें, डेटा वही रहेगा लेकिन प्लॉटिंग के अंदर चेंज आ जाएगी, सिंपल। एंड ये it will do automatically on the back end, you don't need to do anything by yourself, you just need to add the names. अच्छा, क्रिएट कॉलम, नया कॉलम भी आप क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कि एक्सपेरिमेंट टाइप और सॉइल पीएच के बेस पे नया कॉलम आ जाए, वो भी हो जाएगा। आपने अगर कोई कट करना है, न्यूमेरिक वेरिएबल इनटू फैक्टर करना है, वो भी हो जाएगा। एंड यहाँ पे आप इसको डिफरेंट किस्म की सॉर्ट भी कर सकते हैं। कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर आप फैक्टर या वेरिएबल यहाँ पे कोई बना लें, जैसे मैंने आपको पिछली दफ़ा नहीं बताया था कि you need to make something into factor और फिर आप उसका क्या कर सकते हैं, उसको तोड़ के सॉर्ट कर सकते हैं। So you can do that there. I am not going into really the details of this thing, but I mean if you explore, I am hopeful कि you will find a lot of things. ये हैं वो चीज़ें जो हमारे पास आ रही हैं। अगर आप सभी को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे ना, You will see a thing, just a minute. ले तो अब आपके पास इतना कुछ आ चुका है सेट करने के लिए, इतना कुछ। क्रॉप टाइप मैंने की है, कंट्री कलर पे डालते हैं एंड हियर यू गो, ठीक है। अब आई नो कि आप समझ रहे होंगे कि ये तो थोड़ी सी खच सी बच गई है, यहाँ पे मचल हो गया, काम ख़राब हो गया। बाय द वे खच पंजाबी का लफ्ज़ होता है जिसका मतलब होता है गलती हो गई है। इसको एक और, ऑफ कोर्स हम यहाँ पे एडल्ट बैठे हैं, अगर कोई बच्चा होता तो शायद मैं ना बोलता। तो दूसरी साइड पे इसका एक और होता है, वो लफ्ज़ मैं बोलने नहीं वाला, चावल का थोड़ा सा तेज़ लफ्ज़ होता है, ठीक है। सो यूजुअली जब हम स्टूडेंट्स आपस में पढ़ रहे होते हैं तो इस तरह की लैंग्वेज यूज़ होती है। If you mind it, I excuse for that. So यहाँ पे हमारे पास कंट्री आ गया, साइज़ की बेस पे भी कंट्री कर सकते हैं, then you can do a lot of things. Of course आपका न्यूमेरिक और कैटेगोरिकल वेरिएबल की सेंस होनी चाहिए यहाँ पे कि आपने करना क्या है। But in this way I like more S Q J in plotting different things rather than using, uh, some other. तो यहाँ पे आपको स्टॉप भी करना पड़ेगा इसको आके वापस, क्योंकि आपने ब्राउजर में चलाया, ठीक है। तीसरी की तरफ चलते हैं विदाउट एनी टू डू, और यहाँ पे है एक्सप्लोर। सिंपल लाइब्रेरी किया आपने, एक्सप्लोर के अंदर डेटा रख देना। लें जनाब, एक्सप्लोर ये वाला गया, एंटर, बूम। आपने टारगेट वेरिएबल यहाँ पे देना है, ठीक है। और आप चेक करें, इसने कुछ नहीं कहा कि कहाँ पे ओपन करूँ, ऑटोमेटिकली इसने ओपन कर दिया। वेरिएबल को एक्सप्लेन भी कर रहा है। अगर आप गौर करें यहाँ पे, अगर आप वेरिएबल्स टारगेट वेरिएबल देंगे, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ईयर का दे देता हूँ, and then it will explain, and this is one of the best thing. ये क्या है भला, किसी को पता है ये क्या चीज़ आ रही है हमारे पास? This is a kind of decision tree, ठीक है। और ये ट्री की जो स्ट्रक्चर है ना, ये बेसिकली आपकी स्ट्रक्चरल इक्वेशन एंड मॉडलिंग के अंदर चलती है। स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग जो होती है ना, उसके अंदर चलती है। जो अभी नहीं मैं पढ़ाने वाला, it's a big thing, it will come at the end of meta analysis when we will do that. But for now you, you can understand कि ये एक्सप्लेन कर रहा है कि ये भाई ईयर जो है ये स्टडी आईडी के बेस पे कैसे चल रहा है, यानी कि कहाँ पे कितनी परसेंट स्टडीज़ हैं, ठीक है। अगर मैं यहीं पे ऑथर कर दूँ, लेट्स सी क्या होता है हमारे पास, नथिंग। अगर यहाँ पे मैं ऑथर कर दूँ या कंट्री कर दूँ, report all, let's see, it may take a while and then it will generate a report. And explore जो है ये बेसिकली इंटरप्रिटेशन करने में भी आपको हेल्प आउट करता है, ठीक है। हियर यू गो, क्या कमाल के प्लॉट बना है। 15 वेरिएबल्स हैं, कहाँ पे क्या आ रहा है, नल वैल्यूज़ कहाँ पे हैं, और हमारे पास किस तरीके से डेटा जो है वो सारे का सारा आ रहा है। ये देखें, ये सारी रिपोर्ट ऑटोमेटिकली बनी है एक क्लिक पे, and you can save that as well as H T M L, ठीक है। एंड यूजुअली यही एच टी एम एल आपके पास यहाँ पे भी सेव हो सकती है if you want to save that. For example Plotly के अंदर, यहीं पे, uh, प्लॉटिंग के अंदर। And then the other part is overview. आप डेटा का ओवरव्यू यहाँ पे ले सकते हैं। ऑफकोर्स यहाँ पे आप 15, 10 या जितनी भी आपने चीज़ें शो करनी है वो आप करें, और ये आपके पास ओवरव्यू आ गया हर वेरिएबल का। And then you can also find the data here, और इसके अंदर आप चेंजेस जो भी करने कर सकते हैं। वेरिएबल, एक्सप्लेन ओवरव्यू डेटा। अब वेरिएबल मैंने रखा है कंट्री का, कंट्री को मैंने साथ में वेरिएबल, अच्छा एक टारगेट है एक वेरिएबल है। टारगेट होता है कि क्या प्लॉट करना है और वेरिएबल किस बेस पे करना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं ईयर के बेस पे करता हूँ, you will see a change here. Check करें कंट्री का ईयर वाइज डेटा एंड क्या कमाल का प्लॉट बना है। और ये सब प्लॉटली के थ्रू है, आप यहीं से सेव कर सकते हैं, जो प्लॉटली जिन्होंने सीखी है दे नो दिस, ठीक है, तो आप यहीं से सेव कर सकते हैं प्लॉट को, राइट। और आप ये चेक करें कि सिर्फ डेटा ही नहीं हमें दे रहा, हमें डेटा की डायमेंशन भी दे रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन भी दिखा रहा है, plus it's also giving us unique values of each data, यानी कि प्रॉपर एक्सप्लोरेशन कर रहे हैं डेटा की। हमने डेटा पे ऑटो स्केल रखा है, अगर आप ऑटो स्केल ना करें then it will actually show you the plot like this. Scaling का मतलब ये होता है कि आपका डेटा एक रेंज के अंदर रहे, ठीक है। सो सेकेंड इज, अगर आप परसेंट टारगेट भी यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, यू कैन क्लिक हियर और आपका प्लॉट डिफरेंट बन जाएगा कि कितने परसेंट किस कंट्री में है पेपर, कब, कैसे, राइट। अच्छा, कंट्री के बाद अगर मैं यहाँ पे क्रॉप टाइप पे चला जाता हूँ, लुक यहाँ पे हमारे पास क्रॉप टाइप है बेस्ड ऑन द ईयर्स, मैं इसको कंट्री की बेस पे करता हूँ, यू सी दिस प्लॉट। अगर मैं इसको टाइटल की बेस पे करता हूँ, you will see this plot. Of course title इस तरीके से आएंगे क्योंकि बड़े टाइटल होते हैं। And if I do author की बेस पे, you will see this plot. अब हर ऑथर का किस क्रॉप पे ज़्यादा पेपर है, you can see that literally है कि किस ग्रुप ने कहाँ पे काम किया है। और अगर आपने यही काम लास्ट ऑथर का रखा हुआ है, देन यू विल सी कि कौन सा ग्रुप इस वक्त मेज़ पे कितना काम कर चुका है। यहाँ पे देखने के बाद क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये वाला ग्रुप जो है वीट पे नहीं ज़्यादा एक्सपर्टीज रखता? सिर्फ यहाँ पे देखने के बाद ये है वीट। चलें मैं यहाँ से बाकियों को बंद कर देता हूँ, चलें ये भी इसकी सहूलत है हमारे पास। अच्छा है, लें जनाब ये वाला ग्रुप है हमारे पास जो वीट पे ज़्यादा काम कर रहा है। And if you see wheat की जो हंड्रेड परसेंट इनका काम है वो सारा के सारा वीट पे है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, we need to find the number of rows. ये ना हो कि इसकी एक ही स्टडी और एक ही बंदा वीट पे काम कर रहा हो। So we need to find different kind of relations between these things. Okay जी, तो ये प्लॉट्स आप सेव भी कर सकते हैं and then you can actually publish these plots. These are like publication ready plots. Explain के अंदर आपके पास इस तरीके से डेटा आ जाएगा and then you have a report. और आप यहाँ पे अपना टारगेट वेरिएबल और वेरिएबल दोनों को चेंज करके आप डिफरेंट किस्म की वैल्यूज़ लेके आ सकते हैं। टारगेट बेसिकली आप समझ सकते हैं कि ये आपकी जो यहाँ पे वैल्यूज़ प्रिंट होती हैं और वेरिएबल जो है आपके पास ये डिफरेंट लेबल्स हैं, ठीक है। सो ये मेटा एनालिसिस और सिस्टमेटिक रिव्यू की जान होती हैं ये वाली चीज़ें। ओके जी, तो मेरे ख्याल से ये तीन लाइब्रेरीज मैं आपको कायल कर पाया हूँ कि ये तीन लाइब्रेरीज अगर आप सीख लें, सीखनी क्या है, सिर्फ क्लिक एंड ड्रैग ही है, अगर इन पे काम कर लेना, you can change the I would say visualization industry within your field. I know there are many people जो विजुअलाइजेशन बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा अच्छी नहीं हो सकती, because you will have highest quality possible जिसकी प्लॉट्स की होती है वो वाले प्लॉट्स। और आपके पास डी पी आईज भी आती हैं। आप अगर एस वी जी में इन्हें कन्वर्ट करते हैं then you can actually edit those inside Inkscape. अब मैं आपको बताता हूँ, इंकस्केप एक सॉफ्टवेयर है जो मैंने पहले भी शायद आपसे बताया हुआ है। इंकस्केप ये फ्री का सॉफ्टवेयर है और ये वेक्टर एडिटिंग के लिए यूज़ होता है। फॉर एग्जांपल आपने प्लॉट डाउनलोड कर लिया, लेकिन प्लॉट में किसी चीज़ को आपने इटैलिसाइज करना था, एक्स एक्सिस की किसी चीज़ को सुपरस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट करना था, वो कर लें, तो वो सारी चीज़ें या कलर चेंज करने थे, you can do that with vector editing. और ये इंकस्केप फ्री मुफ्त का सॉफ्टवेयर है, you don't need to have any license, और इस पर आप कर सकते हैं, ठीक है। And it's very easy to use. And at the end I would say in this lecture कि ये तीन लाइब्रेरीज़ को आप याद कर लें कि ये मैंने नहीं भूलनी कभी, and your exploratory data analysis will be. I hope कि आपको इस लेक्चर में मज़ा आया होगा और आपको समझ के आसानी फील हुई होगी कि यार प्लॉटिंग तो ईजी पीजी है और वाकई ईजी है, ठीक है। Write down in the chat now, and if you are looking into this video later on, write down in the comment section कि तीन लाइब्रेरीज आप कहाँ पे कैसे यूज़ करने वाले हैं। Let's see your thoughts now.